हाय वेलकम फ्रेंड्स, मैं हूं Dr Ashish Sachan और आज मैं डिस्कस करूंगा एक पेशेंट की स्टोरी के बारे में जो कल हमारे पास दिखाने आए थे। और इस पेशेंट को gallbladder stones थे जो कि इनको पिछले दो साल से थे और किसी फैमिली रीज़न से इन्होंने gallbladder की सर्जरी नहीं कराई थी। अभी इस समय पे उनको काफ़ी ज़्यादा पेन होने लगा था, जिसकी वजह से वो हमारे पास दिखाने आए थे और हमने उनके कुछ टेस्ट कराए और उस टेस्ट में जो है उनका सबसे पहले हमने जो एलएफटी कराया था उसमें jaundice आया था और साथ ही साथ liver एंजाइम्स भी बढ़े हुए आए थे। और अल्ट्रासाउंड में उनके gallbladder में stones थे मल्टीपल और इसके अलावा जो CBD होती है यानी पीलिया की जो नली होती है उसमें भी स्वेलिंग आई थी, सूजन आई थी। तो ऐसे केसेस में फिर हमने एमआरसीपी कराया जो कि एक स्पेशल तरीके का एमआरआई होता है, ये कंफर्म करने के लिए कि कहीं उनको CBD स्टोन तो डेवलप नहीं हो गया है। तो एमआरसीपी में हमने ये पाया कि उनको एक CBD स्टोन जो कि लोअर एंड ऑफ CBD पे है और इसके अलावा CBD में स्वेलिंग भी डेवलप हो गई है। तो इस वीडियो से मैं आपको ये समझाना चाह रहा हूँ कि gallbladder stones का ट्रीटमेंट क्यों कराना चाहिए, क्योंकि इसकी बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस होने की पॉसिबिलिटी रहती है। तो इसीलिए अगर पेशेंट फिट है, उसको कोई और कोमॉर्बिडिटी नहीं है, तो उनको डेफिनेटली सर्जरी करानी चाहिए। अब जैसे कि इस पेशेंट में था कि gallbladder stones के साथ जब CBD स्टोन हो जाता है तो इसका ट्रीटमेंट सिंपल ऑपरेशन नहीं रहता है, यानी केवल gallbladder removal इसका ट्रीटमेंट नहीं रहता है। इन केसेस में सबसे पहले हमें ईआरसीपी करने की ज़रूरत होती है, जो कि एक एंडोस्कोपी प्रोसीजर है, जिसके थ्रू CBD स्टोन को रिमूव किया जाता है। उसके बाद CBD में एक स्टेंट डाल दिया जाता है, जिससे कि जो भी jaundice है पेशेंट का वो कम हो जाए और फर्दर स्टोन स्लिप ना हो। इसके अलावा जब पेशेंट ईआरसीपी से रिकवर कर जाता है तो उसके बाद उनका gallbladder का रिमूवल होता है और gallbladder removal के चार से छः हफ्ते बाद पेशेंट का एंडोस्कोपी रिपीट करके वो स्टेंट वापस निकालना पड़ता है। तो एक तरफ एक सिंगल बार में जो ट्रीटमेंट हो सकता था gallbladder surgery, इस पेशेंट को वो तीन बार में कराने की ज़रूरत पड़ेगी। सबसे पहले ईआरसीपी होगा जिसमें CBD स्टोन निकलेगा और स्टेंट डलेगा, फिर सर्जरी होगी और उसके बाद ये स्टेंट निकालने के लिए रिपीट एंडोस्कोपी होगी। तो इसीलिए अगर आपको पहले से पता है कि आपको gallbladder stones हैं और इन केस अगर आपको ऐसा लगता है कि उसमें jaundice डेवलप हो रहा है तो आपको अपने डॉक्टर को दिखाना चाहिए, इस चीज़ को लाइटली नहीं लेना चाहिए। और इसके अलावा अगर gallbladder स्टोन CBD से स्लिप होके पैनक्रियास में आ जाता है तो पैनक्रेटाइटिस भी डेवलप कर देता है, जो कि एक तरह की स्वेलिंग है।
बहुत ही ज़्यादा कॉमन है। हर दिन हमारे पास इमरजेंसी में एक पेशेंट तो कम से कम एक्यूट पैनक्रेटाइटिस का आता ही है, जिसको या तो अल्कोहल इंटेक या फिर gallbladder स्टोन स्लिप होने की वजह से ये प्रॉब्लम डेवलप होती है। तो इसीलिए मैं यही बताना चाहता हूँ कि इसको लाइटली नहीं लेना चाहिए और ऐसी कोई भी प्रॉब्लम अगर आपको डेवलप होती है तो आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए।